हेलो फ्रेंज स् नेहा की पाक्षाला में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मूंगदालवडी की सबजी जिसे मितोरी भी कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या-क्या इंग्रिडियंस चाहिए। इसके लिए हमें चाहिए एक कप मूंग एक छोटा चमच हल्दी, एक छोटा चमच धनियां पाउडर, आधी छोटी चमच जिंजर चिली पेस्ट, एक छोटी चमच जीरा और दो चुटकी हीन, तो चलिए शुरू करते हैं अपनी मूंग दालवडी की सबजी बनाना, मूंग दालवडी की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले हमें मूंग दालवडी को थोड़ा सा रोस्ट करना है, तो उसके लिए हम एक छमच टेल डालेंगे, और उसमें अपनी निढ्सारी डालेंगे, यानि कि मूंग दाल वडी, अब इसको पेल में अच्छी से मिक्स करेंग और अब हम इसे थोड़ा सा सुनहेरा होने तक लो फ्लेम पे भूनेंगे इसे बीश बीश में चलाते रहें जिससे की ये तले में लगकर जले लहेंगे और इसे लो फ्लेम पे ही धीरे धीरे भूने ये पाँच मिनिट लेगी भूने में आप देख सकते हैं कि हमारी सारी मूमगाल वड़ी सुनहेरे कलर्शी हो गई है अब हम इसको एक बोल में निकालेंगे अब हम सेंग पुकर में अपना तेल डालेंगे गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इसे थोड़ा गरम होने देंगे हमारा तेल अब गरम हो गया है अब हम इसमें अपना जीरा डालेंगे हीन डालेंगे और जिंजर चिली पेस्ट डालेंगे सब चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें अपना हल्दी पाउडर डालेंगे और भनिय पाउडर डालेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे अब टमाटर डालेंगे अब नमक डालेंगे arrangement स्वद आदिंगे मोगे मगाविक नमक के अच्छे से शॉफ्ट हो जाये नमके काफनी अपनी स्वाधा शॉटाजाए डालें और अच्छे से मिक्स करेंगे अब टमाटर को लोने तक अच्छे से पकने गये हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं अब हम इनको थोड़ा सा मैश कर लेंगे जिससे की इनमें टुकड़े ना रहें अब हम इसमें अपनी मूंग डाल वड़ी डालेंगे और साथ ही साथ आलू डालेंगे जो हमने काट के लिए हुए हैं और इन सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे मूंग डाल वड़ी इधिली मार्केट में एवेलेबिल है और मूंग डाल वड़ी को आप अपने घर में भी धुली हुई मूंग डाल से बना सकते हैं अभी अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसमें एक गिलास पानी डालेंगे अ अब कुकर को बंद करेंगे अब इसमें एक सीटी आने देंगे टैस को हाई फलेम पे रखेंगे हमारे कुकर में एक सीटी आ चुकी है अब हम 7 मीनुट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे जिस्ते कि हमारी मूंग डाल वड़ी अच्छे से पख जाया Lead कुकि मूंग डाल बड़ी को थोड़ा पकने में हमारी बन गई है अब हम क्वां को फैसको चना होने देंगे नालें बढ़ें और इसको भीलुड उंड़ लुक लइगे अब हम अपनी सब्जी को एक बोल में ट्रांसफर करेंगे अब हम इसमें उपर से थोड़ा सा धनिया पती डालेंगे हमारी सब्जी खाने के लिए बिल्कुल रेडी है ये बहुत ही स्वादिश्ट होती है और बहुत जटबट बन जाती है गर्मियों में जाता सब्जी की प्रॉब्लम होती है तो आप इसे अपने घर में कभी भी बना सकते हैं और इससे आपका टेस्ट भी चेंज हो जाएगा आप इसे चावल के साथ रोटी के साथ पूड़ी पराठे किसी के साथ भी लंच डिनर में खा सकते हैं अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू